हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका टेक्निकल अंकित में और मेरा नाम है अंकित और आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो गाइस यहाँ Android 13 beta 2 update receive होने लगा है और गाइस ये Android 13 beta 2 update किन किन डिवाइस में रिसीव हो चुका है उन्हीं के बारे में आपको आज इस वीडियो बताने वाला हूँ। तो गाइस वीडियो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग होने वाली है, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो एंड तक देखिएगा। और गाइस वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस यहाँ जो हमारा फर्स्ट डिवाइस आता है जिसमें हमारा Android 13 beta 2 update receive हो चुका है, तो वो आता है नोकिया एक्स ट्वेंटी। तो गाइस इस डिवाइस में हमारा Android 13 beta 2 update receive हो चुका है, आप जाके चेक कर सकते हो। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट डिवाइस की तरफ जो कि आता है एम आई ट्वेल्व। तो गाइस इस डिवाइस में भी हमारा Android 13 beta 2 update receive हो चुका है। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट डिवाइस की तरफ जो कि आता है Redmi K fifty Pro। तो गाइस इस डिवाइस में भी हमारा ये अपडेट रिसीव हो चुका है, आप जाके चेक कर सकते हो। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट डिवाइस की तरफ जो कि आता है वन प्लस टेन प्रो। तो गाइस इस डिवाइस में भी हमारा Android 13 beta 2 update receive हो चुका है, आप जाके इसमें भी चेक कर सकते हो। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट डिवाइस की तरफ जो कि आता है Oppo Find X five Pro। तो गाइस इस डिवाइस में भी हमारा ये अपडेट रिसीव हो चुका है। तो बात करते हैं अपने नेक्स्ट डिवाइस की जो कि आता है Realme G T two Pro। तो गाइस इस डिवाइस में भी हमारा Android 13 beta 2 update receive हो चुका है। तो चलते हैं अपने आखिरी डिवाइस की तरफ जो कि आता है वीवो एक्स एट्टी। तो गाइस इस डिवाइस में भी हमारा Android 13 beta 2 update receive हो चुका है, आप जाके इसमें भी चेक कर सकते हो। तो गाइस ये तो कुछ डिवाइसेस जिसमें हमारा Android 13 beta 2 update receive हो चुका है। तो गाइस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें और साइड में बेल आइकन प्रेस ज़रूर करें ताकि आपको मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी मिल जाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.